हेलो दोस्तों, RK MixEntertainment चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हुए आईपीएल के सैंतालीसवें मैच में जो कि Sunrisers Hyderabad versus Delhi Capitals के बीच में खेला गया। इस मैच में दिल्ली कैपिटल्स ने टॉस जीतते हुए पहले गेंदबाजी का फैसला किया और एसआरएच को मतलब Sunrisers Hyderabad को बल्लेबाजी का न्योता दिया। दोस्तों, दिल्ली कैपिटल्स का ये फैसला हर जगह गलत साबित हुआ, क्योंकि आज Sunrisers Hyderabad इतना अच्छा खेली कि दिल्ली कैपिटल्स हार गई। दोस्तों, आज एसआरएच की टीम अट्ठासी रनों से ये मैच जीत गई। उन्होंने दो सौ से ज़्यादा का दो सौ बीस रनों का टारगेट दिल्ली कैपिटल्स के सामने रखा था और दिल्ली कैपिटल्स की टीम एक सौ इकतीस रनों पर ऑल आउट हो गई। दोस्तों, अब मैं बताता हूं आज मैच में क्या-क्या हुआ। दोस्तों, एसआरएच की टीम जब पहले बल्लेबाजी करने पिच पर उतरी तो उनकी जो शुरुआत थी काफ़ी अच्छी रही। पहली विकेट के लिए उनकी एक सौ सात रनों की पार्टनरशिप हुई जो कि वार्नर और रिद्धिमान शाह के बीच में हुई थी। दोस्तों, एसआरएच का पहला विकेट एसआरएच के कुल स्कोर एक सौ सात रन पर गिरा वार्नर के रूप में। वार्नर ने आउट होने से पहले अपना कमाल कर दिया था। उन्होंने केवल चौंतीस गेंदों पर छियासठ रन बनाए, आठ चौके और दो छक्कों की मदद से उन्होंने काफ़ी तेज पारी खेली। दोस्तों, उनका विकेट अश्विन ने लिया। उसके बाद एसआरएच का दूसरा विकेट एसआरएच के कुल स्कोर एक सौ सत्तर रन पर गिरा जो कि रिद्धिमान शाह के रूप में था। रिद्धिमान शाह ने भी आउट होने से पहले अपनी टीम के लिए एक इम्पोर्टेंट और धुआंधार पारी खेली। उन्होंने केवल पैंतालीस गेंदों पर धुआंधार सतासी रन बनाए, बारह चौके और दो छक्कों की मदद से, और इनका विकेट नोटेजे ने लिया। दोस्तों, इसके बाद आर एसआरएच की तरफ से कोई विकेट नहीं गिरा और मनीष पांडे एसआरएच की तरफ से इकतीस गेंदों पर चवालीस रन बनाकर लास्ट तक नॉट आउट रहे। उन्होंने अपनी पारी में चार चौके और एक छक्का लगाया और उनके साथ विलियमसन दस गेंदों पर ग्यारह रन बनाकर नॉट आउट रहे, एक चौका लगाकर। इस प्रकार एसआरएच की टीम बीस ओवरों में केवल दो विकेट खोकर शानदार दो सौ उन्नीस रन बनाने में कामयाब रही और उन्होंने दिल्ली कैपिटल्स के सामने जीत के लिए दो सौ बीस रनों का टारगेट रखा। दोस्तों, आज दिल्ली कैपिटल्स की बॉलिंग में कहीं दम नहीं था, ना तो वो रन रेट में रोक पाए, ना वो विकेट ज़्यादा लेने में कामयाब रहे। कोई गेंदबाजी में पैनापन नहीं था, सिर्फ एक नॉर्मल गेंदबाजी थी और हर टाइम पिटती ही नजर आई। दोस्तों, दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से नोटजे ने चार ओवर में सैंतीस रन देकर एक विकेट लिया। रबाडा ने चार ओवर में चौवन रन देकर जीरो विकेट, अश्विन ने तीन ओवर में पैंतीस रन दिए और एक विकेट, अक्षर ने चार ओवर में छत्तीस रन देकर जीरो विकेट, तुषार देशपांडे ने तीन ओवर में पैंतीस रन देकर जीरो विकेट, स्टोइनस ने दो ओवर में पंद्रह रन दिए और जीरो विकेट। इस प्रकार एसआरएच की टीम ने दिल्ली कैपिटल्स के सामने जीत के लिए दो सौ बीस रनों का टारगेट रखा। दोस्तों, दिल्ली कैपिटल्स की टीम जब 220 रनों का टारगेट लेकर पिच पर उतरी तो उन्हें संभल कर खेलना चाहिए था, लेकिन हुआ इसके बिल्कुल उलट। उनकी एक के बाद एक विकेटों का सिलसिला ऐसा जारी हुआ कि वो 19 ओवर में ऑल आउट भी हो गए दोस्तों, जो कि 2020 के मैचों में ऑल आउट होना बहुत कम बात होती है दोस्तों। दिल्ली कैपिटल्स की पहली विकेट दिल्ली कैपिटल्स के कुल स्कोर केवल एक रन पर गिर गया, जो कि शिखर धवन के रूप में था। शिखर धवन ने आउट होने से पहले एक ही गेंद खेली और पहली ही गेंद पर वो आउट हो गए दोस्तों। उनका विकेट संदीप शर्मा ने लिया। उसके बाद दिल्ली कैपिटल्स का दूसरा विकेट दिल्ली कैपिटल्स के कुल स्कोर 14 रन पर गिरा मार्कस स्टोइनस के रूप में। जो दोस्तों मार्कस स्टोइनस ने आउट होने से पहले छह गेंदें खेली और पांच रन बनाए, जिसमें एक चौका शामिल था। उसके बाद दिल्ली कैपिटल्स का तीसरा विकेट दिल्ली कैपिटल्स के कुल स्कोर चौवन रन पर गिरा, जो कि सिमरन हेटमायर के रूप में था। हेटमायर ने आउट होने से पहले तेरह गेंदों पर सोलह रन बनाए तीन चौकों की मदद से और उन्हें रशीद खान ने बोल्ड आउट किया। उसके बाद दिल्ली कैपिटल्स का चौथा विकेट दिल्ली कैपिटल्स के कुल स्कोर पचपन रन पर गिरा, जो कि अजिंक्य रहाणे के रूप में था। रहाणे ने आउट होने से पहले थोड़ा बहुत संभल कर जरूर खेला, लेकिन वो भी ज़्यादा रन नहीं बना पाए। उन्होंने 19 गेंदों पर 26 रन बनाए तीन चौके और एक छक्के की मदद से, और उनको रशीद खान ने एलबीडब्ल्यू आउट किया। उसके बाद दिल्ली कैपिटल्स का पांचवा विकेट दिल्ली कैपिटल्स के कुल स्कोर 78 रन पर गिरा, जो कि कैप्टन सीरियस अय्यर के रूप में था। सीरियस अय्यर ने आउट होने से पहले 12 गेंदें खेली और 7 रन बनाए बिना कोई चौके और छक्के के, और उनका विकेट विजय शंकर ने लिया। उसके बाद दिल्ली कैपिटल्स का छठा विकेट दिल्ली कैपिटल्स के कुल स्कोर तिरासी रन पर गिरा, जो कि अक्षर पटेल के रूप में था। अक्षर पटेल ने आउट होने से पहले चार गेंदें खेली और एक रन बनाया और इनका विकेट भी रशीद खान ने ही लिया। उसके बाद दिल्ली कैपिटल्स का सातवां विकेट दिल्ली कैपिटल्स के कुल स्कोर 103 रन पर गिरा, जो कि कगिसो रबाडा के रूप में था। रबाडा ने आउट होने से पहले सात गेंदें खेली और तीन रन बनाए बिना कोई चौके छक्के के, और इनका विकेट नटराजन ने लिया, जिन्होंने बोल्ड आउट किया इन्हें। उसके बाद दिल्ली कैपिटल्स का आठवां विकेट दिल्ली कैपिटल्स के कुल स्कोर 103 रन पर ही गिर गया, जो कि ऋषभ पंत के रूप में था। ऋषभ पंत ने आउट होने से पहले थोड़ा संभल कर जरूर खेला और दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से हाईएस्ट रन बनाए। उन्होंने 35 गेंदों पर 36 रन बनाए तीन चौके और एक छक्के की मदद से, और इनका विकेट संदीप शर्मा ने लिया। दोस्तों उसके बाद दिल्ली कैपिटल्स का नौवां विकेट दिल्ली कैपिटल्स के कुल स्कोर 125 रन पर गिरा, जो कि आर अश्विन के रूप में था। आर अश्विन ने आउट होने से पहले पांच गेंदें खेली और सात रन बनाए, जिसमें एक चौका शामिल था और इनका विकेट होल्डर ने लिया। उसके बाद दिल्ली कैपिटल्स का दसवां और लास्ट विकेट दिल्ली कैपिटल्स के कुल स्कोर 131 रन पर गिरा, जो कि एनरिच नोटजे के रूप में था। नोटजे ने आउट होने से पहले तीन गेंदें खेली और एक रन बनाया और इनका विकेट नटराजन ने लिया। दोस्तों इस प्रकार Delhi Capitals की टीम पूरे 20 ओवर भी नहीं खेल पाई और 19 ओवर में 131 रनों पर ऑल आउट हो गई और ये मैच 88 रनों से गंवा दिया दिल्ली कैपिटल्स ने। आज दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से तुषार देशपांडे 9 गेंदों पर शानदार 20 रन बनाकर लास्ट तक नॉट आउट रहे। उन्होंने अपनी पारी में दो चौके और एक छक्का लगाया। दोस्तों आज जैसे कि एसआरएच का दिन ही था, एसआरएच की बैटिंग भी चली और एसआरएच की बॉलिंग भी चली। एसआरएच की तरफ से बॉलिंग में संदीप शर्मा ने चार ओवर में 27 रन दिए और दो विकेट। सहबा-, शहबाज नदीम ने एक ओवर डाला, आठ रन दिए और एक विकेट। जैसन होल्डर ने चार ओवर में छियालीस रन देकर एक विकेट। राशिद खान ने चार ओवर में सात रन दिए और तीन विकेट लिए। सबसे अच्छी गेंदबाजी इन्होंने कराई दोस्तों, सबसे कम रन भी दिए और सबसे ज़्यादा विकेट भी लिए। टी नटराजन ने चार ओवर में छब्बीस रन देकर दो विकेट। विजय शंकर ने 1.5 ओवर में 11 रन दिए और एक विकेट। और डेविड वार्नर ने एक गेंद डाली और दो रन दिए और कोई विकेट नहीं लिया। इस प्रकार दोस्तों एसआरएच की जो टीम 219 रन बना पाई उसके मुकाबले दिल्ली कैपिटल्स महज 131 रनों पर ऑल आउट हो गई और आज का मैच Sunrisers Hyderabad ने शानदार 88 रनों से अपने नाम कर लिया। दोस्तों दोस्तों आप लोगों को अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने सारे फ्रेंड्स रिलेटिव जो भी क्रिकेटर लवर्स हैं उनके साथ इसे शेयर करें। और दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि दिल्ली कैपिटल्स की टीम जो कि इस बार आईपीएल में काफ़ी अच्छा चल, चल रही है, वो आज बैटिंग में उनसे कहाँ चूक रह गई, बॉलिंग में कहाँ चूक रह गई, किस प्लेयर को आप जिम्मेदार कहेंगे, क्या रणनीति आपकी जिम्मेदार है उनके हारने की, जो भी आपकी व्यू हो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। और एसआरएच की टीम को अगर आप मैन ऑफ द मैच देना चाहें तो कौन से प्लेयर को देना चाहेंगे, अपनी तरफ से राशिद खान को बॉलर में देना चाहेंगे या बैटिंग में आप किसको देना चाहेंगे, आपके मन में जो भी प्लेयर का नाम है आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं दोस्तों। और इसी के साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।